नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Help How यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं अपने मोबाइल से फेसबुक का आईडी या फिर फेसबुक का अकाउंट कैसे बना सकते हैं। बहुत आसान तरीके से बताएंगे, वीडियो को देखते रहिए। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। सबसे पहले हमें फेसबुक ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसके लिए इसके लिए हमें प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर हमें क्या करना है, सर्च कर देना है फेसबुक लाइट। सर्च करने के बाद यहाँ पर ये ऐप आ जाएगा और यहाँ पर ये ऐप है ये बहुत कम एमबी का है, एक दशमलव सात एम बी का है। बहुत आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर ये ऐप जो है ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको इंतजार कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है और इंस्टॉल भी हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें ओपन का बटन दिखाई देगा, इस पर हमें क्लिक कर देना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये फेसबुक ऐप ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर ये लोड हो रहा है, थोड़ा सा हम इंतज़ार कर लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर ये फेसबुक से की तरफ से कुछ इसमें एक्सेस मांग रहा है, तो यहाँ से हमें अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर अलाउ कर देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएट न्यू अकाउंट का, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये
हम इस ऑडियो से आप
नेक्स्ट का बटन दिखाई देगा, नेक्स्ट पर हमें क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये पूछ रहा है व्हाट्स your name, यहाँ पर अपना Facebook अकाउंट का जो भी नाम बनाना चाहेंगे यहाँ पर हमें नाम को इसमें लिख देना है। तो यहाँ पर हम अपने नाम को क्या करते हैं इसमें लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट का बटन दिखाई देगा, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये फिर से अलाउ मांग रहा है, अनुमति मांग रहा है, तो फिर से हमें अलाउ कर देना है। इसके बाद इसके बाद यहाँ पर ये लिखा है इंटर योर मोबाइल नंबर।
यहाँ अपना व मोबाइल।
यहाँ पर अगर आप अपना फेसबुक अकाउंट मोबाइल नंबर के माध्यम से बनाना चाहते हैं तो अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, और अगर अपना फेसबुक अकाउंट ईमेल आईडी के माध्यम से बनाना चाहते हैं तो ईमेल आईडी लिखेंगे। मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी बाद में आप अपने फेसबुक अकाउंट बनाने के बाद चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर के माध्यम से बनाएंगे तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इसमें लिख देंगे। इसके बाद हमें नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहा है डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पर अपने हिसाब से हमें जो भी डेट ऑफ बर्थ इसमें लिखना रहेगा यहाँ पर हम लिख देंगे। इसके बाद हमें नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। इस पर कुछ इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जेंडर पूछ रहा है, तो यहाँ पर इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर लिखा है क्रिएट ए पासवर्ड।
एक पासवर्ड बनाएं।
अब यहाँ पर अब यहाँ पर हमें अपना फेसबुक अकाउंट का एक पासवर्ड बनाना है और पासवर्ड जो है कम से कम आप छः कैरेक्टर्स का बना सकते हैं, इससे कम का नहीं बना सकते हैं। और पासवर्ड में कैरेक्टर, सिंबल, लेटर्स का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करते हैं, हम पासवर्ड को इसमें लिख देते हैं। इसके बाद हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे साइन अप का बटन दिखाई देगा, साइन अप पर क्लिक कर देना है। साइन अप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये फेसबुक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, मतलब फेसबुक अकाउंट या फिर आईडी बन जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें लॉगिन करना है, तो यहाँ पर हमें नीचे ओके का बटन दिखाई देगा, ओके पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद यहाँ पर ये लिखा है अपलोड ए पिक्चर। अगर अपने फेसबुक अकाउंट या फिर आईडी पर फ़ोटो सेट करना चाहते हैं तो आप अपलोड ए पिक्चर पर क्लिक करके फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ़ोटो को हम अपलोड कर लेते हैं, तो इस पर क्लिक कर देंगे अपलोड ए पिक्चर पर। इसके बाद यहाँ पर हमें अलाउ कुछ मांग रहा है तो हमें एक्सेस दे देना है, अलाउ कर देना है, पर इसको हमें सबको अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलेंगे, take a photo, upload a photo. अगर अपने मोबाइल के कैमरे के माध्यम से फ़ोटो खींचना चाहते हैं तो टेक ए फ़ोटो को सेलेक्ट करेंगे, या फिर अगर अपने मोबाइल में कोई फ़ोटो है उसे अपलोड करना चाहते हैं तो अपलोड ए फ़ोटो पर क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करते हैं अपलोड ए फ़ोटो पर, यहाँ पर हम फ़ोटो को इसमें अपलोड कर देते हैं। फ़ोटो को सेलेक्ट करने के बाद हमें सेव पर क्लिक कर देना है और अब यहाँ पर ये फ़ोटो जो है ये अपलोड होना शुरू हो जाएगा। ये फ़ोटो जो है ये अपलोड हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ पर इंतजार कर लेंगे। अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पर ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर इसको हम स्किप करते हैं। स्किप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये हट जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये कुछ फ्रेंड्स के बारे में यहाँ पर ये जानकारी यहाँ पर ये आ रहा है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, इसको भी हम हटा देते हैं, स्किप कर देते हैं। इसके बाद हम फिर से स्किप पर क्लिक कर देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर फिर से स्किप कर, कर देंगे। अब इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर ये फेसबुक जो ये अकाउंट ये खुल चुका है, ओपन हो चुका है कुछ इस तरह से। कुछ इस तरह से बहुत ही आसानी से फेसबुक अकाउंट या फिर आईडी बना सकते हैं। और अगर आप इसे बाद में इसमें मतलब फ़ोन नंबर या फिर ईमेल आईडी चेंज करना चाहते हैं तो आप चाहें तो इसमें सेटिंग में आकर के आप चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल से फेसबुक अकाउंट या फिर फेसबुक आईडी बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे वो लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।